तो Part-2 को हमने यहाँ तक कंप्लीट किया था। अब इसके बाद में हम लोग मोटू पतलू के हाउस में यहाँ पे एक विंडो को ऐड करने वाले हैं। तो सिंपली आप लोग को बॉक्स पे क्लिक करके एक क्यूब को क्रिएट कर लेना है। क्यूब को क्रिएट करने के बाद में आप लोगों को इसके साइज को कुछ इस टाइप से थोड़ा सा फ्लैट कर देना है और इसको एक स्क्वायर साइज में आप लोगों को क्रिएट कर लेना है। फिर इसको ले जाकर आप लोगों को वॉल पे अच्छे से फिक्स कर देना है, जैसा कि देख सकते हो, और वॉल के ऊपर ही रहना चाहिए। फिर इसके साइज को आप लोग थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हो अपने वॉल के अकॉर्डिंग। इसके बाद में आप लोग को इस क्यूब को कलर करना होगा, तो इसके कलर को आप लोग अराउंड यहाँ पे पर्पल कलर कर सकते हो, जैसा कि देख सकते हो कुछ इस टाइप का यहाँ पे मैं पर्पल कलर कर दे रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद में आप लोगों को दोबारा से एक क्यूब को क्रिएट करना है और कुछ इस टाइप का यहाँ पे आप लोगों को एक लॉन्ग फ्लैट क्यूब को आप लोगों को क्रिएट करना है, जैसा कि देख सकते हो कुछ इस टाइप के साइज का। और सिंपली इस पर्पल क्यूब के ऊपर ले जाकर आप लोगों को इसको सेट कर देना और इसके साइज को इसी के अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत कुछ इस टाइप सा बड़ा सा एडजस्ट कर देना है। फिर इसको कॉपी करना है और इसको यहाँ पे आप लोग सिंपली दूसरे साइड भी कुछ इस टाइप से सेट कर दो। फिर एक और कॉपी को क्रिएट करके आप लोगों को इसको यहाँ पे ट्रांसफॉर्म में जाना है और यहाँ पे आप लोगों को वाई एक्सिस को 90 डिग्री, सॉरी एक्स एक्सिस को 90 डिग्री कर देना है। फिर इसको आप लोग सिंपली ऊपर के साइड में यहाँ पे आप लोग सेट कर दो। फिर उसी को कॉपी करके नीचे की साइड भी आप लोग सेट कर सकते हो। फिर यहाँ पे आप लोगों को उसको यहाँ पे दोबारा से कॉपी करके उसको थोड़ा सा यहाँ पे पतला करके कुछ इस टाइप से और यहाँ पे साइड से भी आप लोग सिंपली बीच में सेट कर सकते हो। इसी तरीके से वर्टिकल वाले को भी कॉपी करके पतला करके कुछ इस टाइप से एडजस्ट कर सकते हो। इसके बाद में हमें इनके ऊपर टेक्सचर्स वगैरह अप्लाई करना होगा, तो आप लोग को सिंपली प्लस पे क्लिक करके गैलरी में जाना है और अपने वुड वाले इमेज को सिंपली यहाँ पे सेट कर देना है। और सेम इमेज को आप लोग बाकी के जो भी यहाँ पे वुड्स वगैरह जो हमने क्रिएट किए हैं उन सब पर अप्लाई कर सकते हो कुछ इस टाइप से। देख सकते हो हमारा विंडो क्रिएट हो चुका है। क्रिएट होने के बाद में फिर से आप लोगों को दोबारा से बॉक्स पे यहाँ पे क्लिक करके आप लोग को मोटू पतलू ट्री को इंपोर्ट करना है, जो कि हमने Part-2 में क्रिएट किया था। इसके बाद में आप लोग इसको अच्छे से रोटेट वगैरह करके सिंपली कॉपी करके दो ट्रीज़ को सिंपली क्रिएट कर सकते हो। इसके बाद में आप लोग को सिंपली लाइट को क्रिएट करना है, ठीक है। मैं यहाँ पे एक लाइट को क्रिएट करता हूँ, इसको यहाँ पे सन टाइप में कर देना है और यहाँ पे आप लोग शैडो को 1 पे फुल कर सकते हो। इसके बाद में आप लोग सिंपली रोटेट करके कुछ इस टाइप के लाइटिंग को क्रिएट कर सकते हो और शेडोज़ वगैरह भी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, जो कि और भी रियलिस्टिक फील देता है और इंटेंसिटी को आप लोग थोड़ा बहुत इंक्रीज़ कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो हमारा अच्छे से यहाँ पे लाइटिंग वगैरह भी सेट हो चुका है। अब यहाँ पे अगर आप लोग सिंपली कैमरा को क्रिएट करके जंपिंग पे जाते हो और बैकग्राउंड को कलर को कुछ इस टाइप सा लाइट ब्लू कर देते हो अच्छे से, तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा टोटल बैकग्राउंड क्रिएट हो चुका है। लेकिन हमें बैक आना है यहाँ पे कैमरा से और 3d import में जाना है और यहाँ पे स्क्रॉल करके आप लोग सिंपली पतलू का जो आइडल एनिमेशन है उसको आप लोगों को सिंपली इंपोर्ट करना है और येस पे क्लिक करना है। और इसके बाद में इसका साइज़ काफ़ी छोटा, तो आप लोगों को सिंपली इसके साइज़ को 70 कर देना है तीनों एक्सिस में, ठीक है। अब ये देख सकते हो अच्छे से हमारा यहाँ पे साइज़ में आ चुका है। इसको आप लोग सिंपली ज़मीन पे अच्छे से एडजस्ट कर दो और थोड़ा बहुत रोटेट भी कर दो। मैं कुछ इस टाइप से रोटेट करता हूँ। फिर इसको यहाँ पे आप लोग को इसके बॉडी को सिलेक्ट करना है, कलर को सिंपली व्हाइट पे सिलेक्ट करना है और टेक्सचर पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग को फाइल्स में जाना है और यहाँ पे सिंपली पतलू के टेक्सचर्स में जाकर टेक्सचर को अप्लाई कर देना है। सिंगल टेक्सचर होगा और अच्छे से देख सकते हो हमारा टेक्सचर अप्लाई हो चुका है। इसके बाद में मैं एनिमेशन में जाकर आप लोग को एनिमेशन प्ले करके दिखा देता हूँ। जैसा कि देख सकते हो एनिमेशन काफ़ी ज़्यादा सही है। इसके बाद में हमें क्या करना है, सिंपली अच्छे से रोटेट वगैरह करना है और सिंपली यहाँ पे एक और लाइटिंग को मैं यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ ताकि थोड़ा बहुत अच्छी लाइटिंग रहे, ठीक है, आप लोग क्रिएट कर सकते हो। और इसके बाद में हमें क्या करना है कि यहाँ पे कैमरा को क्रिएट करना है। मैंने उस वाले कैमरा को डिलीट कर दिया था। फिर जंप इन पे जाना है और सेम तरीके से आप लोगों को यहाँ पे बैकग्राउंड पे क्लिक करके लाइट ब्लू कलर को सिंपली सेट करना है, ठीक है। मैं अच्छे से यहाँ पे सेट कर देता हूँ। सेट करने के बाद में आप लोगों को कैमरा को अच्छे से यहाँ पे सेट करना है और यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके रेंडर में जाना है और यहाँ पे आप लोग को वाटर मार्क को अनलॉक करना है और यहाँ पे अपने हिसाब से आप लोग ड्यूरेशन सेट कर लो और अच्छे से कैमरा को सेट करके आप लोगों को फिर से यहाँ पे रेंडर पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग का फर्स्ट क्लिप रेंडर हो रहा है और देख सकते हो हमारा पतलू का क्लिप सिंपली रेंडर हो चुका है। आप लोग को सेव टू गैलरी पे क्लिक करना है और इसको अलग एंगल से भी आप लोग सिंपली यहाँ पे रेंडर कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं इस यहाँ पे एंगल से सिंपली एक और क्लिप को सिंपली रेंडर कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं रेंडर पे कर देता हूँ क्लिक और यहाँ पे देख सकते हो हमारा ये क्लिप भी रेंडर हो चुका है। मुझे सिंपली यहाँ पे सेव टू गैलरी पे क्लिक करना होगा, तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ क्लिक और ये देख सकते हो ये हमारा ये भी सेव हो चुका है। इसके बाद में आप लोग को क्या करना है, आप लोग को सिंपली 3d import में जाना है और यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके घसीटा राम के वॉकिंग एनिमेशन को सिंपली आप लोग को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे हम सिंपली एनिमेशन को होने देते हैं। यहाँ पे आप लोग को येस पे क्लिक करना है। येस पे क्लिक करने के बाद में आप लोग को सिंपली इसके साइज़ को आप लोग को 70 दोबारा से करना है, ठीक है। यहाँ पे तीनों एक्सिस में इसको मैं यहाँ पे पेड़ के पास लेकर आ जाता हूँ और इस पर आप लोग को सिंपली क्लिक करके कलर को वाइट करना है और सिंपली टेक्सचर के लिए फाइल्स में जाना है और सिंपली ये घसीटा राम के टेक्सचर को अप्लाई कर देना है, ठीक है, उसके फाइल से। अब इसके बाद में मैं यहाँ पे आप लोग को एनिमेशन थोड़ा सा प्ले करके दिखा देता हूँ। जैसा कि देख सकते हो ये यहाँ पे एनिमेशन थोड़ा सा ही है वॉकिंग का। अब इसको हम लोग एक्सटेंड करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें क्या करना है, सिंपली 3d import में जाकर डॉक्टर झटका के भी वॉकिंग एनिमेशन को सिंपली आप लोग को इंपोर्ट करना है, ठीक है। यस पे क्लिक कर देना है और सेम तरीके से इनके साइज़ को भी आप लोगों को सिंपली डॉक्टर झटका के साइज़ को 70 पे कर देना है तीनों एक्सिस में और ये भी इसके रियल साइज़ में आ जाएगा। फिर घसीटा राम के बगल में आप लोग को सेट कर देना अच्छे से ग्राउंड पे भी और इसके बाद में इनको भी यहाँ पे इनके कलर को आप लोगों को वाइट करना है और टेक्सचर्स में जाकर सिंपली फाइल्स में जाना है और डॉक्टर झटका के फाइल में जाकर टेक्सचर्स में जाना है और इसके बाद में टेक्सचर पे क्लिक कर देना है। ये टेक्सचर भी अप्लाई हो चुका है। इसके बाद में हम लोग दोनों के एनिमेशन को सिंपली प्ले करते हैं और यहाँ पे देख सकते हो डॉक्टर झटका का एनिमेशन थोड़ा सा लेट शुरू हो रहा है, तो हम लोग इसको एडजस्ट करेंगे। तो आप लोगों को डॉक्टर झटका को थोड़ा सा पीछे लाना है इसके पोजीशन को और सिंपली घसीटा राम के जितने भी पॉइंट्स वगैरह हैं उन सबको आप लोगों को सेलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। सेलेक्ट करने के बाद में थोड़ा सा बैक आना और इनके यहाँ पे जो की फ्रेम्स हैं उन सबको भी आप लोगों को सिंपली सेलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद में कॉपी पे क्लिक करना है और यहाँ पे जहाँ पे भी की फ्रेम एंड हो रहे हैं वहाँ पे सिंपली आकर आप लोगों को अच्छे से की फ्रेम को सिंपली सेट करके पेस्ट पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे देखोगे कि की फ्रेम वगैरह सिंपली दोबारा से पेस्ट हो चुके हैं। इसी तरीके से आप लोगों को सिंपली पेस्ट करते जाना है और करते करते जो आप लोगों का एनिमेशन थोड़ा सा ज़्यादा एक्सटेंड हो जाएगा। इसके बाद में हम लोग थोड़ा सा आगे का प्रोसेस करेंगे, ठीक है। जैसा कि देख सकते हो 379 पे मैं आ चुका हूँ। यहाँ पे भी मैं दोबारा से पेस्ट करता हूँ। ये पेस्ट करने के बाद मेरा ये लास्ट है। इसके बाद में मुझे क्या करना है, सिंपली यहाँ पे एनिमेशन को मैं प्ले करता हूँ और देख सकते हो एनिमेशन थोड़ा सा एक्सटेंड हो चुका है और डॉक्टर झटका के साथ थोड़ा बहुत मैच भी हो चुका है। तो मैं घसीटा राम को थोड़ा सा पीछे लेकर जाता हूँ और यहाँ पे डॉक्टर झटका के भी जितने पॉइंट्स हैं उन सबको मैं यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट करता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद में अब मुझे क्या करना है, इनके भी क्यों भी की फ्रेम्स वगैरह हैं उन सबको यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट करना है। तो सभी को सेलेक्ट करके मैं यहाँ पे सिंपली कॉपी पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे जहाँ पे भी की फ्रेम्स एंड हो रहे हैं वहाँ पे सिंपली जाकर पेस्ट कर दूँगा, ठीक है।
इसी तरीके से आप लोग को डॉक्टर झटका के साथ भी करते जाना है, अच्छे से आप लोग को की फ्रेम्स को एक्सटेंड करना है पेस्ट करते करते। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे पेस्ट करता जा रहा हूँ और सभी को पेस्ट करने के बाद में अब आप लोग को डॉक्टर झटका को भी थोड़ा सा यहाँ पे मैं सबसे पहले एनिमेशन प्ले कर देता हूँ। देख सकते हो एनिमेशन थोड़ा बहुत मैच कर रहा है और घसीटा राम थोड़ा पीछे था तो मैं इसको आगे ले आता हूँ और अच्छे से यहाँ पे दोनों को बराबर कर देता हूँ। इसके बाद में घसीटा राम के जो भी हमने एनिमेशन को एक्सटेंड करा है उसकी वजह से जो भी पोजीशन है वो दोबारा से बैक हो जाता है। तो यहाँ पे 378 में मैं एक की फ्रेम को ऐड कर रहा हूँ, फिर 379 में जो पोजीशन बैक हो रहा है उसको आगे लाकर सिंपली अच्छे से एडजस्ट करके मैं सिंपली की फ्रेम को अच्छे से यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। देख सकते हो ये हो चुका है। इसके बाद में थोड़ा बहुत हम आगे जाते हैं 408 में और 9 में यहाँ पे पोजीशन बैक हो रहा है तो 408 में मैं सिंपली की फ्रेम सेट करता हूँ। फिर 9 में मैं थोड़ा सा आगे लाकर सिंपली उसी पोजीशन पे अच्छे से सेट करके मैं की फ्रेम को लॉक कर देता हूँ, ठीक है। तो घसीटा राम का यहाँ पे डन हो चुका है, आगे कोई सा भी यहाँ पे पोजीशन चेंज करना नहीं है। इसी तरीके से मैं डॉक्टर झटका के साथ करूँगा। 381 पे मैं यहाँ पे की फ्रेम को लॉक करता हूँ और इसके बाद मैं 382 में थोड़ा सा और आगे लाकर सेम पोजीशन पे अच्छे से यहाँ पे देख के एडजस्ट करके मैं की फ्रेम को अच्छे से लॉक कर देता हूँ, ठीक है। देख सकते हो एडजस्ट हो चुका है। इसी तरीके से आगे जाता हूँ, यहाँ पे मुझे 411 और 412 पे मुझे यहाँ पे पोजीशन चेंज करना होगा तो मैं यहाँ पे 412 पे भी लॉक करके अच्छे से यहाँ पे मैं एडजस्ट कर देता हूँ। इसके बाद में आप लोग को सिंपली 3 लाइन पे क्लिक करके आप लोग को रेंडर में जाना और यहाँ पे आप लोग सिंपली ड्यूरेशन को चेंज कर सकते हो, देख सकते हो, और यहाँ पे आप लोग को सिंपली रेंडर पे क्लिक कर देना है। अब इसके बाद मैं यहाँ पे मेरा एक न्यू वीडियो सिंपली रेंडर हो चुका है, सेव टू गैलरी पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और सेम एनिमेशन को मैं यहाँ पे अलग अलग एंगल से दो तीन क्लिप्स को मैं सिंपली रेंडर कर देता हूँ, ठीक है। जैसा कि देख सकते हो पीछे से भी मैं यहाँ पे पीछे के एंगल से भी मैंने सिंपली एक क्लिप को रेंडर कर लिया, सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद में मुझे नेक्स्ट सीन चाहिए तो इसमें मैं यहाँ पे दोनों कैरेक्टर को सिंपली डिलीट करता हूँ और 3D import में जाता हूँ और मुझे घसीटा राम का आइडल एनिमेशन और डॉक्टर झटका का यहाँ पे सिंपली टॉकिंग एनिमेशन चाहिए तो मैं यहाँ पे घसीटा राम के ब्रीदिंग आइडल एनिमेशन को सिंपली इंपोर्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं यस पे क्लिक करता हूँ। और इसके बाद मैं सेम तरीके से आप लोग को 70 यहाँ पे साइज़ को करना है तीनों एक्सिस में और सेम यहाँ पे पोजीशन पे आप लोगों को कुछ इस टाइप के पतलू के बगल में लेकर आना है और यहाँ पे कलर को व्हाइट करना है और टेक्सचर्स में जाकर टेक्सचर को अप्लाई कर देना है। फिर 3D import में जाना है और डॉक्टर झटका के टॉकिंग एनिमेशन को सिंपली आप लोगों को इंपोर्ट करना है और यहाँ पे यस पे क्लिक करना है और सेम तरीके से आप लोगों को उनको भी सेलेक्ट करके सिंपली उनके साइज़ को तीनों एक्सिस में 70 कर देना है और 70 करने के बाद में यहाँ पे घसीटा राम के बगल में लेकर आना है और थोड़ा सा रोटेट कर देना है पतलू की तरफ और यहाँ पे कलर वगैरह को वाइट करके सिंपली टेक्सचर में जाकर इनके भी टेक्सचर को सिंपली सेट कर देना है। इसके बाद में हम लोग यहाँ पे एनिमेशन को प्ले करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो एनिमेशन काफ़ी ज़्यादा सही है, हालांकि जो पतलू है उसका एनिमेशन खत्म हो चुका है लेकिन फिर भी किया जा सकता है। तो यहाँ पे मैं 3 लाइन पे क्लिक करके सिंपली रेंडर पे जाता हूँ और अच्छे से ड्यूरेशन को एडजस्ट करके सिंपली मैं यहाँ पे रेंडर पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद में यहाँ पे हमारा एक न्यू क्लिप रेंडर हो चुका है, इसको भी मैं सिंपली सेव टू गैलरी पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद में एक एंगल और यहाँ पे मैं सिंपली यहाँ पे चूज़ कर रहा हूँ रेंडर करने के लिए और यहाँ पे मैं थोड़ा सा और यहाँ पे इंक्रीज़ कर देता हूँ फ्रेम को 700 तक और यहाँ पे रेंडर पे क्लिक कर देता हूँ। फिर यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक और क्लिप हमारा रेंडर हो चुका है अलग एंगल से और इसके बाद में मैं सेव टू गैलरी पे कर देता हूँ क्लिक और ये वीडियो भी हमारा रेंडर हो चुका है। और फिर से यहाँ पे मैं पीछे के एंगल से भी एक क्लिप को सिंपली रिकॉर्ड या फिर रेंडर कर लेता हूँ। देख सकते हो यहाँ पे ये क्लिप भी सिंपली रेंडर हो चुका है और मैं यहाँ पे सेव टू गैलरी पे सिंपली क्लिक कर देता हूँ, ठीक है।
और यहाँ पे ये भी रेंडर हो चुका है। इसके बाद में हमें क्या करना है, सिंपली 3D import में जाना है और यहाँ पे मोटू के वॉकिंग एनिमेशन को सिंपली आप लोगों को इंपोर्ट करना है, ठीक है। यस पे क्लिक कर देता हूँ और मोटू का भी सेम प्रोसेस रहने वाला है। आप लोगों को साइज़ को 70 कर देना है तीनों एक्सिस में और यहाँ पे सिंपली इसको अच्छे से ग्राउंड पे सेट कर देना है, इसको रोटेट कर देना है और यहाँ पे आप लोग को इसके कलर को वाइट करना है और सिंपली टेक्सचर्स में जाकर फाइल्स में जाकर इसके टेक्सचर को सिंपली अप्लाई कर देना है। देख सकते हो मोटू का टेक्सचर अप्लाई हो चुका है। इसके बाद में आप लोग को थोड़ा सा इसको पीछे लेकर जाना है क्योंकि यहाँ से हमें इसको वॉक कराना है। देख सकते हो वॉकिंग एनिमेशन है। और इसके बाद में आप लोग को सेम तरीके से यहाँ पे जितने भी पॉइंट्स वगैरह हैं मोटू के वो सबको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद में नीचे टाइमलाइन में जो भी की फ्रेम्स वगैरह हैं उनको भी आप लोगों को सिंपली कॉपी करना है। देख सकते हो मैं यहाँ पे कॉपी सिंपली यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ और इसके बाद में आप लोग को सिंपली कॉपी पे क्लिक करना है और उसके बाद में आप लोग को आगे की तरफ जाना है क्योंकि हम लोग आगे एनिमेशन को पेस्ट करेंगे क्योंकि हमें सबके एनिमेशन को मैच कराना है। तो आगे यहाँ पे मैं 420 पे सिंपली एनिमेशन को पेस्ट करता हूँ, फिर जहाँ पे भी एनिमेशन एंड हो रहा है वहाँ पे दोबारा से पेस्ट करता जाता हूँ, ठीक है। ऐसे ही करते करते आप लोगों को मोटू के एनिमेशन को यहाँ पे इसी तरीके से एक्सटेंड करना है। मैं यहाँ पे 510 पे पहुँच चुका हूँ। इसी तरीके से आप लोगों को सिंपली पेस्ट करते जाना है और यहाँ पे मेरा की फ्रेम सब कुछ पेस्ट हो चुका है। इसके बाद में हमें दोबारा से सेम तरीके से आप लोगों को सिंपली पोजीशन जो हमारे यहाँ पे बैक हो रहा है उसको भी एडजस्ट करना है। तो यहाँ पे मैं सिंपली सबसे पहले इसके पोजीशन को कुछ यहाँ पे साइड में कर देता हूँ। इसके बाद में जहाँ पे भी मोटू यहाँ पे उसका एनिमेशन बैक हो रहा है उसको थोड़ा सा आगे लेकर आना है और की फ्रेम को लॉक कर देना है सेम तरीके से जैसे हमने पहले किया था। और मैंने अपने काफ़ी सारे पिछले वीडियोज़ में भी इस टेक्निक को यूज़ किया है, ठीक है। तो यहाँ पे 479 और 480 के बीच में यहाँ पे सिंपली शिफ्ट हो रहा है मोटू, तो उसको मैं थोड़ा सा आगे लेकर आता हूँ, उसके फुट के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे अच्छे से एडजस्ट कर देता हूँ। फिर इसी तरीके से मैं आगे जाता हूँ, यहाँ पे 509 और 10 के बीच में मोटू शिफ्ट हो रहा है, तो मैं यहाँ पे 9 पे की फ्रेम लगाता हूँ और 10 पे मोटू को मूव करके थोड़ा सा आगे और यहाँ पे मैं की फ्रेम को सेट करता हूँ और अच्छे से सेट कर देता हूँ। और ये सब करने के बाद में आप लोग का यहाँ पे एनिमेशन रेडी हो चुका है। इसके बाद में आप लोग को अच्छे से अपने कैमरा को सेट करके सिंपली आप लोग को 3 डॉट पे जाना है, यानी 3 लाइन पे, और इसके बाद में रेंडर में जाना है और अपने यहाँ पे सिंपली वीडियो क्लिप को रेंडर कर देना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो ये क्लिप भी हमारा सिंपली रेंडर हो चुका है। सेव टू गैलरी पे मैं सिंपली क्लिक करता हूँ और इसको अलग एंगल से भी आप लोग कर सकते हो। फॉर एग्जांपल देख सकते हो मैं यहाँ पे पीछे से कर रहा हूँ जिसके अंदर सब लोग यहाँ पे सिंपली इंक्लूडेड हैं। तो यहाँ पे ये क्लिप भी हमारा रेंडर हो चुका है जिसके अंदर मोटू चल के आ रहा है आगे, और इसको भी मैं यहाँ पे सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे मैं सिंपली इस मोटू को डिलीट करता हूँ और सिंपली मोटू जो टॉकिंग एनिमेशन है मोटू का, जो कि हमने यहाँ पे एनिमेशन को मिक्सामो से यहाँ पे सिंपली डाउनलोड किया था, उसको मैं यहाँ पे सिंपली इंपोर्ट करता हूँ। और सेम तरीके से आप लोग को साइज़ को 70 करना है तीनों एक्सिस में, और यहाँ पे पोजीशन को मैं यहाँ पे सिंपली पतलू के साइड में रख देता हूँ और इसको वाइट कलर कर देता हूँ और इसके टेक्सचर को भी टेक्सचर में जाकर अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। और इसके बाद में यहाँ पे डॉक्टर झटका का जो यहाँ पे यहाँ पे टॉकिंग एनिमेशन है उसको मैं यहाँ पे सिंपली डिलीट करता हूँ और यहाँ पे डॉक्टर झटका का सिंपली ब्रीदिंग आइडल एनिमेशन को मैं सिंपली 3d import में जाकर सिंपली इंपोर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सिंपली इंपोर्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे यस पे क्लिक कर देता हूँ। और सेम तरीके से आप लोगों को साइज़ को सिंपली 70 करना है तीनों एक्सिस में, और इसके बाद में यहाँ पे घसीटाराम के बगल में लेकर आना है, कलर को वाइट करना है और यहाँ पे टेक्सचर को अप्लाई कर देना है टेक्सचर्स में जाकर, ठीक है। यहाँ पे हो चुका है। अब इसके बाद में हम लोग एनिमेशन को प्ले करते हैं तो देखते हैं कि यहाँ पे जो घसीटाराम का एनिमेशन है वो काफ़ी लेट शुरू होता है। तो हमें क्या करना है, घसीटाराम के दोबारा से जो भी जितने भी पॉइंट्स वगैरह हैं उन सबको आप लोगों को सिंपली सेलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर चुका हूँ और इसके बाद में जो भी एनिमेशन है, काफ़ी लंबा एनिमेशन है, उसके जो भी की फ्रेम्स वगैरह हैं उन सबको आप लोगों को सेलेक्ट करते जाना है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा लंबा है तो यहाँ पे मैं सिंपली सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद में आप लोगों को सिंपली यहाँ पे कॉपी पे क्लिक करना है। कॉपी करने के बाद में आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे आगे चले जाना है। मैं यहाँ पे सिंपली आगे की ओर आ रहा हूँ और यहाँ पे आप लोगों को जहाँ पे जीरो या फिर वन एनिमेशन है, वन फ्रेम है, वहाँ पे आप लोग को सिंपली अपने एनिमेशन को सिंपली पेस्ट करना है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद में अब यहाँ पे आप लोगों को सिंपली अपने कैमरा के अंदर रेंडर में जाना है और यहाँ पे अच्छे से आप लोग फ्रेम्स वगैरह को एडजस्ट कर सकते हो। वन से फोर फोर्टी में रख रहा हूँ। इसके बाद मैं आप लोगों को रेंडर कर देना है, ठीक है। यहाँ पे मैं सिंपली इस क्लिप को भी रेंडर करके सिंपली सेव टू गैलरी पे क्लिक करता हूँ और इसके बाद में अलग अलग एंगल से भी आप लोग सेम क्लिप को सिंपली रेंडर कर सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं बैक एंगल से कर रहा हूँ, ठीक है। ये भी वीडियो हमारा हो गया है रेंडर। और इसी तरीके से आप लोग जितने भी यहाँ पे क्लिप्स वगैरह करना चाहो आप लोग कर सकते हो। और यहाँ पे मैं एक लास्ट एनिमेशन सिंपली यहाँ पे देख सकते हो, ये भी मैंने रेंडर कर लिया है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हो, इसको भी मैंने सेव टू गैलरी पे क्लिक कर दिया। इसके बाद में जितने भी क्लिप्स वगैरह आप लोगों ने रेंडर किए हैं इन सबको यहाँ पे हम लोग समेट करके अब हम लोग यहाँ पे एडिटिंग वगैरह करने वाले हैं। तो इसके लिए आप लोगों को सिंपली अपने कैपकट एप्लीकेशन को या फिर किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करना है, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे जितने भी क्लिप्स वगैरह हैं उन सबको आप लोग को करना है इंपोर्ट, ठीक है। देख सकते हो मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है जितने भी क्लिप्स वगैरह हैं। अब इसके बाद में मैं यहाँ पे अपने वॉइस ओवर वगैरह को इंपोर्ट कर लेता हूँ, या फिर अगर आप लोग वॉइस ओवर करना चाहो तो आप लोग कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं अपने वॉइस ओवर के अकॉर्डिंग जितने भी क्लिप्स वगैरह हैं उन सबको एडिट कर रहा हूँ। जितने भी यहाँ पे अनवांटेड क्लिप्स हैं, जो भी यहाँ पे आगे क्लिप्स वगैरह होती हैं, उन सबको आप लोग एडिट कर सकते हो। एडिट करने के बाद में आप लोग का वीडियो डन हो जाएगा। अब इसके बाद में आप लोग को अपने वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप लोग Motu patlu animation videos को क्रिएट कर सकते हो और आप लोग यहाँ पे मेरे भी बनाए हुए फाइनल क्लिप को देख सकते हो।
एक बार पतलू अपने घर के सामने खड़ा था। उसने कहा, मोटू कहाँ है? पतलू ने कहा, मोटू तुम कहाँ हो? तभी उसे डॉक्टर झटका और घसीटाराम आते दिखे। डॉक्टर झटका और घसीटाराम पतलू की ओर आ रहे थे। आए और फिर उन्होंने पूछा, मोटू कहाँ है? पतलू ने कहा, मैं भी उसका इंतजार कर रहा हूं। फिर वे चर्चा करने लगे और तभी दाईं ओर से मोटू आ रहा था। मोटू पास आया, लेकिन वे चर्चा कर रहे थे। मोटू उनके पास आया और उन्होंने पूछा कि तुम कहाँ थे? उन्होंने जवाब दिया, मैं समोसा खा रहा था। मोटू ने कहा, चलो कहीं घूमने चलते हैं। उन्होंने कहा, हाँ, हमें कहीं चलना चाहिए। वे सभी सहमत हुए।